भाइयों और बहनों, हमारे जवानों की सुरक्षा के प्रति कांग्रेस का रवैया क्या रहा, ये मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं। साल 2009 में भारत की सेना ने 1,86,000 बुलेट प्रूफ जैकेट की मांग की थी। 2009 से लेकर के 2014 तक 5 साल बीत गए, लेकिन सेना के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं खरीदी गई। केंद्र में हमारी सरकार बनने के बाद 2016 में हमने सेना के लिए 50,000 बुलेट प्रूफ जैकेट खरीद करके उनको सुपुर्द कर दिए हैं। मैं देश को यह भी जानकारी देना चाहता हूं, इस साल अप्रैल में पूरी 1,86,000 बुलेट प्रूफ जैकेट का ऑर्डर दिया जा चुका है। ये जैकेट भारत की ही एक कंपनी बना रही है। भाइयों और बहनों, कांग्रेस के पापों के बारे में बताने के लिए इतना कुछ है कि बोलते बोलते शायद सप्ताह के सप्ताह निकल जाए। आज मैं देश को यह भी जानकारी देना चाहता हूं, अगर 2014 के बाद भी देश में कांग्रेस की सरकार बनती तो हमारा गौरव, देश का गौरव, तेजस लड़ाकू विमान हमेशा हमेशा के लिए डिब्बे में बंद कर दिया जाता, कोई पूछने वाला नहीं होता। कांग्रेस सरकार के समय तेजस के निर्माण से जुड़ी हर चीज को कमजोर करने का प्रयास यूपीए सरकार में हुआ। ये प्रोजेक्ट पहले ही बरसों से अटका हुआ था, लेकिन कांग्रेस सरकारों के दौरान इसे तेज करने की कोई कोशिश नहीं हुई। भाजपा और एनडीए की सरकार आने के बाद हमने जुलाई 2016 में ये फैसला लिया कि तेजस को 45 स्क्वाड्रन में शामिल किया जाएगा। हमारी सरकार ने 83 नए तेजस विमान खरीद जाने, खरीदे जाने का प्रस्ताव स्वीकृति दे दी। इतना ही नहीं, तेजस विमान बनाने के हाल एचएएल की क्षमता को दो गुना करने के लिए पिछले साल 1400 करोड़ रुपए की भी मंजूरी दी गई। भाइयों और बहनों, स्वतंत्रता के बाद से ही कांग्रेस का यह तरीका रहा है। कांग्रेस सरकार के द्वारा किए गए हर रक्षा सौदे में कोई न कोई विदेशी मामा, कोई विदेशी अंकल, कोई चाचा, कोई भतीजा, कोई न कोई तो निकल आता है। और इसलिए जब पारदर्शिता और ईमानदारी से सौदे होते हैं तो कांग्रेस बौखला जाती है। एक तय रणनीति के तहत सेना पर ही धावा बोल देती है, सेना को कमजोर करने का प्रयास करने लगती है। साथियों, सेनाओं की मान मर्यादा वैसे भी कांग्रेस और उनके चेले चपाटों की कल्पना से परे है। जिस पार्टी के लोग हमारे सेनाध्यक्ष को गुंडा कहते हो और गुंडा कहने वाले को जहां पार्टी में ऊंचे पद पर बिठाया जाता हो, ऐसे लोगों से और क्या उम्मीद रखी जा सकती है। जिस पार्टी के लोग सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाते हो, अपनी सेना से ज्यादा दुश्मनों के दावों पर ज्यादा भरोसा रखते हो, उससे क्या उम्मीद क्या की जा सकती है। जिस पार्टी के लोग मामूली रकम सिर्फ, सिर्फ 500 करोड़ रुपए रख करके फौज की आंख में धूल झोंकने का हीन प्रयास करते हो और 500 करोड़ रुपए में वन रैंक वन पेंशन का झूठा दिलासा देकर के फूलमालाएं पहनने लग जाते हो, ऐसे लोगों से क्या उम्मीद की जा सकती है। वन रैंक वन पेंशन का विषय भी तो 40 साल से लटका हुआ था, इसे भी हमारी सरकार ने पूरा किया। 11,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि एरियर के तौर पर पूर्व सैनिकों को, फौजियों को मिल भी चुकी है।